Hello what's up guys, my name is Binod Bahadur Thapa and welcome to JavaScript in 100 days, जिसमें हम गाइस एवरी डे के इंटरव्यू क्वेश्चंस को सॉल्व करने वाले, जिसको आप कोडिंग प्रॉब्लम्स भी कह सकते हो with the help of JavaScript. तो गाइस हम ऑलरेडी डे सिक्स देख चुके हैं, तो today is your day seven and I hope, मैं आशा करता हूँ आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा मजा आ रहा होगा। मैं already world best HTML CSS and JavaScript का कंप्लीट सीरीज अपलोड कर चुका हूँ, बेसिकली कोर्स अपलोड कर चुका हूँ, तो इनको अभी तक चेकआउट नहीं किया तो जरूर चेकआउट कीजिएगा, क्योंकि अगर आप इसको चेकआउट करते हो तो आपको गाइस ये जो इंटरव्यू प्रॉब्लम्स क्वेश्चंस जो है आपको सॉल्व करने में बहुत ईजी हो जाएगी। ठीक है, सो गाइस बिना किसी देर के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एंड आज का जो हमारा डे सेवन है उसका जो क्वेश्चन आप देख सकते हो, it's we need to write a function to find the maximum, क्या लिखा है ये, basically we have an array, array में आपको जो सबसे मैक्सिमम नंबर है you have to find out, आपको वो फाइंड करना है जो सबसे मैक्सिमम uh, नंबर होगा इन एन एरे। तो अब आपके माइंड में ये क्वेश्चन आ सकता है, तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन है, मैं तो यूँ चुटकी में कर दूंगा। ऑल राइट गाइस, अगर आप चुटकी में कर सकते हो तो वीडियो को अभी के अभी करो pause and let me know in the comment section आपने इसको किस तरीके से चुटकी में सॉल्व किया। ठीक है, ठीक है, तो इसको करने के देखो अगेन बहुत सारे तरीके होते हैं, मैं आज आपको एक सिंपलेस्ट तरीका बताता हूँ एंड ये सच में सिंपल तो है अगर थोड़ा आपको आइडिया है कि हम इसको कैसे सिंपल बना सकते हैं। तो, तो यहाँ पे आप बहुत क्लियरली देख सकते हो, like total we have this three parts है ना, बेसिकली तीन कंसोल्स दिए गए। So let's const we need to find the maximum among ये जो भी एरे की वैल्यू होगी। ठीक है, तो आप देख सकते हो कि इसमें ना हम बेसिकली एक एरे पास कर रहे हैं। ठीक है, लेकिन मैं एक काम करता हूँ कि let's say कि अगर हम हमारे पास एरे नहीं होता एंड हमारे पास सिर्फ नंबर्स होते, तब हम कैसे जो मैक्सिमम नंबर है उसको फाइंड आउट कर सकते थे। ठीक है, तब मैं आपको दिखाता हूँ। ठीक है, let's so we have a math object, हम सबको मालूम है ऑलरेडी JavaScript जो हमारा Course Part 1 था उस पर मैंने इसको आपको बहुत अच्छे से समझाया है। And then we have one method called max, ठीक है, जिसमें से मैक्सिमम हम पता लगा सकते हैं। Let's say मैं जानबूझ के इस तरीके से पास कर रहा हूँ एंड एक काम करता हूँ, इसको मैं थर्टी कर देता हूँ। ठीक है, तो ये मैंने एक पास कर दी। अब डायरेक्टली मैं इस तरीके से तो लिख नहीं सकते बिकॉज एक काम करते हैं, लेट्स एक मैं फंक्शन बना लेता हूँ। Again it's like your find maximum and बस दिस इज इट. एंड ये जो फिलहाल तीन वाले जो पार्ट है इसको मैं कर देता हूँ कमेंट। ठीक है, सो uh, मैंने कंट्रोल एस सेव कर दी। अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ तो आप देख सकते हो कि मुझे थर्टी आ रहा है। एक काम करता हूँ, लेट्स से इसको मैं हंड्रेड कर देता हूँ। ठीक है, and we need to like cross check कि ये प्रॉपरली काम कर, क्योंकि बहुत सिंपल है। चलो हंड्रेड मेरा काम कर रहा है, इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपके पास सिर्फ नंबर्स होते हैं लाइक दिस इज इस तरीके से, तब आप मैथ डॉट मैक्स का यूज कर सकते हो। ठीक है, ऑलराइट, ये आपको पता चला है ना। इसको फिलहाल मैं कमेंट करके रख देता हूँ ताकि आपके लिए ईजी हो जाएगा।
कंट्रोल एस सेव। अब ये वाला जो पार्ट है इसको मैं फिर से अनकमेंट करता हूँ। चलो ठीक है, यहाँ पे हमारे पास ऑलरेडी आर्गूमेंट दिए तो मैं as an as a parameter उसको मैं एक्सेप्ट कर रहा हूँ, है ना, ये जो पार्ट है। अब क्यों ना मेरे पास नंबर्स तो है ऑलरेडी यहाँ पे भी, लाइक आई मीन आप देख सकते हो राइट, बट इट्स जस्ट कि वो एक एरे के फॉर्मेट में। तो मैं एक काम करता हूँ, क्या मैं एरे को as it is math dot max के अंदर रख सकता हूँ, ऐड कर सकता हूँ कि नहीं? लेट्स सी हाँ क्या होता है मैथ ऑब्जेक्ट के अंदर, क्या हम डायरेक्टली एरे पास कर सकते हैं या नहीं? लेट्स सी। अब मैं अगर यहाँ पे इसको रन करता हूँ तो आप देख सकते हो इट्स नॉट अ नंबर, दो मुझे यहाँ पे आ रहा है, ये लास्ट में मुझे फाइव तो भी आ रहा है, क्यों? क्योंकि तब एक ही नंबर है। अगर एक ही नंबर होता तो मतलब एक काम कर रहा है, हाँ बाय द वे, लेकिन अगर एक से ज़्यादा नंबर हो रहा है तो नॉट अ नंबर आ रहा है, क्योंकि ये तो एक एरे है ना। तो अब मुझे किसी तरीके से इस एरे को नंबर में कन्वर्ट करना है। तो गाइस यहाँ पे अब आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा कि हम क्या कर सकते हैं। तो ये एक ऐसी चीज़ है जो आप जितना प्रैक्टिस करोगे आपकी लाइफ उतनी ईजी हो जाएगी। And that is now we can use the spread operator, that is your dot dot dot, three time dots आपको यूज करना है, कंट्रोल एस सेव करना है। तो ये क्या चीज़ है, ये एक्सपीरियंस आप कह सकते हो जब हम बहुत बार करते हैं। So it's a nine minus two and then five is the maximum number जो आपको आपके इस एरे के एलिमेंट्स में मिलने वाले हैं, जो कि एकदम करेक्ट है। सो अब आपके मन में आ रहा होगा ये डॉट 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 लिखने से क्या हो गया था, तो गाइस कुछ हुआ नहीं था, ये जस्ट वो स्प्लिट हो गया था। आप कह सकते हो कि लाइक उसने एरे को नंबर में कन्वर्ट कर दिया, सिंपल, ठीक है। सो ये स्प्रेड ऑपरेटर इसने, इसने इसको स्प्रेड करा, फैला दिया, है ना। पहले वो एक एरे के बंधन में था, बट अब उसने उस बंधन से उसको आज़ाद कर दिया। तो इसलिए आपको गाइस वो spread and then rest parameter वाला पार्ट जरूर देख सकते हो आप। तो मैं यहाँ पे dot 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 A R R कर देता हूँ, ठीक है। अब आपको डबल डबल कंसो, एक सेकेंड, कंट्रोल एस सेव करना था। ये एक तो मैक के कीवर्ड में मुझे आदत नहीं है ना टाइप करने की, इसलिए थोड़ा ऐसा हो जाता है। बट अगर आप देखोगे so here we have this, देखो ये जो पार्ट दिख रहा है ये कुछ ऐसा हो गया था जब मैं स्प्रेड ऑपरेटर यूज कर रहा था, तो इसमें से नाइन जो है सबसे बड़ा है। नेगेटिव के केस में कुछ आप देख सकते हो नाउ ये एक एरे नहीं है, ये आपको एक एरे नहीं दिख रहा है, सिंपल एक नंबर्स दिख रहे हैं। एंड इसलिए मैंने आपको पहले बताया कि अगर आपके पास सिर्फ नंबर्स होता तो आप क्या कर सकते थे, तो अब हमने वही कर दिया, लाइक जो एरे को नंबर्स में कन्वर्ट कर दिया एंड मेरा एक काम हो गया। सो या guys this is it, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। होप आपको वीडियो पसंद आएगा। So let me know in the comment section guys आपको वीडियो कैसा लगा, एंड बाकी के रिमेनिंग वीडियोस को चेकआउट नहीं किया तो प्लीज कर दीजिएगा। एंड ये JavaScript का जो कोर्स है इसको जरूर चेकआउट कीजिएगा एंड प्रैक्टिस करना हो एकदम ऑन द स्पॉट, जिसको पूरा सौ दिन रहा नहीं जा रहा है। सो गाइस फॉर देम मैं बताना चाहूँगा कि मैं ऑलरेडी देखो आप देख सकते हो ecommerce website में बना चुका हूँ एक सिंपल एक ही सिंगल वीडियो में, तो इसको आप जरूर चेकआउट कीजिएगा। ऑलराइट गाइस, तो बताना चाहूँगा गाइस अब हमारा नेक्स्ट टारगेट है वन मिलियन सब्सक्राइबर एंड आपके बिना बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। So please I need your support. अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ भर भर के शेयर कर दीजिएगा। मेरे चैनल Thapa Technical को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर दीजिएगा। मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.